हेलो फ्रेंड्स, आज हम घर पे मिट्टी से गणेश जी बनाना सीखेंगे और यहाँ पे मैं शाडू मिट्टी का उपयोग कर रहा हूँ। मूर्ति बनाने के लिए हम पहले बेस बना लेंगे। यहाँ पे मैंने आयताकार बेस बना लिया है और स्केल की मदद से इसको प्लेन कर लिया है। और यहाँ पे मैं गणेश जी बैठने के लिए उनका सिंहासन बना रहा हूँ जो कि शेषनाग जी होंगे। तो पहले यहाँ पे मैंने शेषनाग जी बनाने से पहले यहाँ पे मैंने बेस बना लिया है। उसके बाद मैं शेषनाग जी बना रहा हूँ। यहाँ पे मिट्टी को रोल करके आप इस तरीके से शेप दे सकते हैं। यहाँ शेप देने के बाद हम गणेश जी का पैरों वाला हिस्सा बनाएंगे और यहाँ पे इस तरीके से आपको बहुत आसानी से आप गणेश जी बना सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से पैरों को कब बनाना है। उसके बाद हम गणेश जी का पेट बनाएंगे। गणेश जी बनाना बहुत ईजी है फ्रेंड्स, आपको बस स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो को फॉलो करते जाना है। आप भी इस तरीके से सुंदर गणेश जी की मूर्ति बना सकते हैं। और यहाँ पे मैं उनके गणेश जी की छाती बना रहा हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं हाथ बना रहा हूँ मैं उनके। और यहाँ पे हमारे चारों हाथ कंप्लीट हो गए हैं और गणेश जी की गर्दन बना के हम उनका सिर बनाएंगे। सिर बनाना बहुत ईजी है, आपको एक छोटी सी बॉल जैसा बनाना है और उसको रख देना है। इसके बाद हम गणेश जी के कान बनाएंगे और यहाँ पे हमारे कान कंप्लीट हो चुके हैं। और अब हम बनाएंगे गणेश जी का सर। तो इस तरीके से आप उंगली से दबा के आंखों के लिए गड्ढा बना सकते हैं। उसके बाद उसको प्रॉपर ऐसे शेप दे दीजिए। शेप देने के बाद में आप गणेश जी के गाल बना सकते हैं इस तरीके से उठा उठा के। और अब हम बनाएंगे गणेश जी का मुकुट। तो आप इस वीडियो को अच्छे से फॉलो करते जाइए स्टेप बाय स्टेप। तो ये हमारे गणेश जी का मुकुट बनके रेडी हो चुका है दोस्तों। अब इसमें हम थोड़ी सी फिनिशिंग देंगे। अब हम बना रहे हैं शेषनाग। शेषनाग बनाने के लिए आपको इस तरीके से दोनों हाथों का इस्तेमाल करके बनाना है। और ये हम गणेश जी पे पांचों शेषनाग को लगाएंगे। अब हम गणेश जी के मुकुट का पीछे वाला हिस्सा कंप्लीट कर लेंगे और पानी की मदद से स्मूथ कर लेंगे। अब हम बना रहे गणेश जी के हाथ। तो ये देखिए दोस्तों, अब हम शेषनाग जी को फिनिशिंग टचेस देंगे। यहाँ पे हम उनके आंखें बना रहे हैं दोस्तों। आंखें बन जाने के बाद हम मुकुट में डिज़ाइन डालेंगे। तो आप इस तरीके से टूल्स का यूज़ करते हुए, अलग अलग टाइप के टूल्स का यूज़ करते हुए अच्छे सुंदर सुंदर डिज़ाइन बना सकते हैं। बहुत ही इजी है, आप प्रैक्टिस करते जाइए तो आपका हाथ बहुत परफेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप थोड़ी सी डिज़ाइन डाल सकते हैं। डिज़ाइन डालने के बाद हम गणेश जी की आंखें बनाएंगे। तो इस तरीके से आप गणेश जी के सुंदर सुंदर आंखें बना सकते हैं। तो ये हमारी आंखें बन के कंप्लीट हो गई है। अब हम ब्रश में थोड़ा सा पानी लेके स्मूथ करेंगे। अब हम बनाएंगे गणेश जी की ज्वेलरी। ज्वेलरी बनाने के लिए आप इस तरीके से कर सकते हैं।
और ज्वेलरी में जो हम डिज़ाइन डालेंगे, आप देखिए किस तरीके से डिज़ाइन डालती है। तो आप शाडो मिट्टी का यूज़ कीजिए क्योंकि उसे बनाना बहुत इजी होता है, आप किसी भी शेप में उसे मोड़ सकते हैं। और अब हम बना रहे हैं गणेश जी की उंगलियां। तो इस तरीके से आप गणेश जी की परफेक्ट उंगलियां बना सकते हैं। इस तरीके से आप गणेश जी का परफेक्ट हाथ बना सकते हैं। और ये गणेश जी का हाथ कंप्लीट हो चुका है। ये गणेश जी की वर मुद्रा हो गई है। और इस हाथ में हमने गणेश जी को शंख दिया हुआ है। अब हम गणेश जी की धोती बनाएंगे। धोती बनाने के लिए आप सिंपल इस तरीके से शेप दे सकते हैं टूल्स की मदद से। बहुत इजी है दोस्तों। और अब हम ब्रश में पानी लेंगे और उसको फिनिशिंग टचेस देंगे। अब हम गणेश जी के पैर बनाएंगे, पर पैर भी बनाना उतना ही इजी है जितना कि हाथ। तो आप इस तरीके से छोटी छोटी से पैर की उंगलियां बना के उसे फिनिशिंग टचेस दे सकते हैं। अब हम बनाएंगे गणेश जी का हाथ, जिसमें होगा गणेश जी का प्रिय मोदक। तो ये हमने गणेश जी का हाथ बना दिया है। अब हम शेषनाग जी पे थोड़े से फिनिशिंग टचेस देंगे। और अब हम बनाएंगे मूषक जी। तो ये रहे हमारे छोटे से मूषक जी। तो इस तरीके से आप छोटे से और सुंदर से मूषक जी बना सकते हैं। अब हम टूल्स की मदद से उन्हें परफेक्ट शेप देंगे और पानी की मदद से फिनिशिंग टचेस देंगे। अब हम गणेश जी की बनाएंगे सूंड। तो इस तरीके से आप पहले रोल कर सकते हैं मिट्टी को और अच्छे से सूंड का शेप दे सकते हैं। अब हम बनाएंगे गणेश जी के दांत और हमारे गणेश जी बन के रेडी हो चुके हैं।